हेलो बच्चों, अब तो दिवाली खत्म हो गई, अब दिवाली खत्म हो गई, अब एकदम काउंटडाउन स्टार्ट है, त्योहारों का सीजन भी खत्म हो गया, दशहरा, दिवाली और उससे पहले रक्षाबंधन, कृष्ण जन्माष्टमी, ये सारे खत्म हो गई। अब मुझे लगता है आपके चेहरे पे, आपके सर पे, आपके you know face पे एक अजीब सा एक प्रेशर सा बनने लगेगा और उस प्रेशर को आप रिड्यूस कैसे करेंगे वो आपके ही हाथ में है। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को आज बताने वाला हूं कि कैसे NEET 2024 को आप जीतें, कैसे आप NEET 2024 से पॉजिटिवली you know result लेके दें अपने पेरेंट को, खुद को, अपने रिलेटिव्स को, अपने छोटे भाई बहनों को, और कैसे आप अपना खुद का जो आपके अंदर एक ड्रीम है अच्छे MedicalCollege से MBBS करने का, उसको पूरा करें। तो चलिए कुछ चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताना शुरू करता हूं। मैं तीन पॉइंट आपको बताऊंगा और इन तीनों पॉइंट में काफ़ी हद तक चीज़ों को कवर कर लूंगा। सबसे पहला पॉइंट, मेजर योर टाइम। आप जो भी काम करते हैं, आप शाम तक यानी जब सोने से पहले अगर आप इवेलुएट करें अपने काम का, तो कई बार हमें लगता है यस हमने पूरा कोई टाइम वेस्ट नहीं किया, लेकिन हमारा रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा है, हम रिवाइज कर ही नहीं पाए पूरे सब्जेक्ट्स। कई कई बार बायोलॉजी रिवाइज किया, केमिस्ट्री नहीं किया, केमिस्ट्री रिवाइज किया, फिजिक्स नहीं किया, फिजिक्स किया तो ये दोनों नहीं किया। जब तक आप मेजर नहीं करेंगे, यानी टाइम को देखेंगे नहीं, माइन्यूटली स्टडी नहीं करेंगे, तब तक आपको आपकी कमियां नहीं पता चलेंगी। यानी आप मेजर करो अपने समय को। मेजरमेंट यानी लिखो। लिखोगे तो आपको बहुत सारी ऐसी टाइम मिलेगा जो आपने अपना खराब कर दिया आज। और अगर खराब कर दिया तो नेचुरली आपको पता चल गया ये समय मेरा गड़बड़ गया रोज शाम को, तो अगले दिन नेचुरली दिमाग कहेगा यार ये काम मत कर, इससे आपका समय बर्बाद होता है। यानी आप सब लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, टाइम को मेजर करो, नापो, तभी तो पता चलेगा गलती कहाँ कर रहे हो। दूसरा, मेक अ लिस्ट। आप अपने दिन की शुरुआत लिस्ट बना के करिए कि आज आपको करना क्या है। जब भी आप लिस्ट बनाते हैं ना, तो अपने आप को आप एक तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिसिप्लिन करते हैं, बाउंड करते हैं कि आपको ये करना है। और शाम को अगर आप मेजर भी करेंगे तो आपका वो जो मेजरमेंट है अपने आप बताएगा यहाँ यहाँ आप वायलेट किए हो, खुद के रूल को खुद वायलेट कर रहे हो, ये आपका दिमाग आपको ज़्यादा करने नहीं देगा। यानी आपको इम्प्रूवमेंट दो चार दिन के अंदर ही आना दिख जाएगा।
और आप अपने संडे टेस्ट को, क्योंकि देखो टेस्ट सीरीज शुरू होने वाली होगी सारे इंस्टीट्यूट की, मेरे यहाँ 4 दिसंबर से स्टार्ट हो रही है, अपने टेस्ट को, संडे के टेस्ट को मंडे से ही प्लानिंग करो, थर्सडे तक उसको ख़त्म करो और संडे टेस्ट को Saturday, Friday, Thursday mock testing खुद से करो। टेस्ट को ही मान लो ये आपका NEET एग्जाम है। गलती से भी पैनिक मत हो, क्योंकि पैनिक होगे कॉस्ट आप ही पे करोगे, कोई और नहीं। आता हुआ क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। एक, एक मेथड, एक सिस्टम डेवलप करो टेस्ट में जो आपका साथ दे। System can be you know traditional, biology से स्टार्ट किया, केमिस्ट्री ट्राई किया, फिजिक्स ट्राई किया। System can be anything else कि दस दस क्वेश्चन तीनों का कर लिया, फिर दस दस तीनों का कर लिया, फिर दस दस तीनों का कर लिया। Maybe anything, but it should be your own test, your own schedule, your pattern. तीसरा है टाइम टेबल को फिक्स कर लो। फिक्स टाइम टेबल हमेशा हेल्प करता है। टाइम टेबल को फिक्स करोगे आपको डिसिप्लिन बनाएगा। संडे क्लास नहीं है, सो गए 12 बजे तक, 10 बजे तक, it will never help you. कभी भी आउटपुट अच्छा देगा ही नहीं। नंबर खराब आ रहा है, एक्सक्यूज बना दिया, कभी भी रिजल्ट नहीं देगा। टाइम टेबल में आपने सोचा नहीं जी जिस दिन 8 बजे क्लास होती है उस दिन तो मैं 7 बजे उठता हूँ, उठती हूँ, आज क्लास नहीं इसलिए सो गए, बिल्कुल नहीं। ये लाइफ लॉन्ग आप नहीं को नहीं करना है, आपको एंट्रेंस एग्जाम तक त्याग करना है। उसके बाद तो चीज़ें रूटीन में आ जाएंगी। अब रूटीन में आ जाएंगी तब आपको नहीं खलेगा, तो आपको आपका टेस्ट नहीं होगा, फिर तो एग्जाम्स होंगे जो गिवन सिलेबस के होते हैं और उसमें कंपटीशन नहीं होता, उसमें पास करना होता है। तो मेरा सबको सजा है तीन चीज़ें, पहले मेजर करो अपने टाइम को, लिस्ट बनाओ और उसके बाद फिक्स टाइम टेबल फॉलो करो। अगर ये तीन चीज़ें आपने कर ली तो मुझे नहीं लगता कि कोई आपको रोक पाएगा। आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव होती दिखेंगी, आपका आउटपुट बेटर होता दिखेगा, एंड I am sure आपका खुद का कॉन्फिडेंस भी इससे बहुत पॉजिटिव की तरफ जाएगा। So all the very best and take care of yourself. Thank you very much. Bye bye.